हेलो दोस्तों, all in one D channel में आप सभी का स्वागत है। जिन सभी अभ्यर्थियों का काउंसलिंग कंडक्ट हो गया है बिहार शिक्षक बहाली 2019-21 की, उन सभी अभ्यर्थियों के द्वारा मुझे बहुत सारे मेल और कमेंट्स मिल रहे हैं कि सर मेरा काउंसलिंग हो चुका है, Joining Lettr कब तक मिलेगा, स्कूल में ज्वाइनिंग कब तक होगी। पूरी अपडेट इस वीडियो में आप सभी तमाम अभ्यर्थियों को बताई जाएगी, तो आप पूरे वीडियो को अंत तक देखते रहिए ताकि आप सभी अभ्यर्थियों को बिहार शिक्षक बहाली प्रक्रिया से जुड़ी हर एक अपडेट सबसे पहले मिल सके। दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि मैट्रिक, इंटर, teacher ट्रेनिंग व tet प्रमाण पत्र के जांच के बाद मिलेगा नियुक्ति पत्र। दोस्तों जैसा कि आप सभी ऑलरेडी जानते हैं इसके बारे में, लेकिन मैं कुछ खास अपडेट इस वीडियो में देने वाला हूं, तो आप पूरे वीडियो को अंत तक देखिए, स्किप मत करिए। साथ में अपने चैनल पे नए हैं, फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बगल में बेल आइकॉन उसके दबाइए और वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो लाइक करना दोस्तों ना भूले। तो दोस्तों आप सभी देख सकते हैं कि मैट्रिक, इंटर के साथ ही teacher ट्रेनिंग और tet प्रमाण पत्र की जांच के बाद ही अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र मिलेगा। सर्टिफिकेट अपलोड के बाद संबंधित बोर्ड में सभी अंक पत्र एवं प्रमाण पत्र को भेजने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। आप सभी अभ्यर्थी देख सकते हैं कि आपकी जो डॉक्यूमेंट है वो अपलोड किया जा रहा है और साथ ही साथ आपकी जो डॉक्यूमेंट है मैट्रिक की, इंटर की, teacher ट्रेनिंग की, tet की, वो सभी जो है बोर्ड को भेजा जा रहा है और बोर्ड उसको वेरीफाई करके आपको जो है सूचना जिला को देगी कि आपका जो डॉक्यूमेंट है वो सही है या गलत है, इसकी अपडेट बोर्ड देगी। तो वो प्रक्रिया जो है शुरू हो चुका है। जिनका अपलोड हो चुका है बारी बारी से उन लोगों का फोल्डर बना के आपका डॉक्यूमेंट जो है बोर्ड को भेजा जा रहा है। वहीं पे जिले में चयनित सूची की जांच के साथ ही शनिवार को देर शाम तक 150 नियोजन इकाई के अभ्यर्थियों के सर्टिफिकेट अपलोड कर दिए गए हैं। ये मुजफ्फरपुर जिले की अपडेट है। मोटा मोटी यही अपडेट सभी जिलों की है। सभी जिलों में त्वरित रूप से काम जो है चल रहा है, डॉक्यूमेंट जो है अपलोड हो रही है और रात के देर रात तक जो है आपकी डॉक्यूमेंट जो है अपलोड हो रही है। जिनका अपलोड हो जा रहा है उन सभी डॉक्यूमेंट्स को जो है बोर्ड भेजा जा रहा है। वहीं पे नियोजन इकाइयों की ओर से चयनित अभ्यर्थियों के सर्टिफिकेट में किसी तरह की गड़बड़ी न हो, इसे लेकर इस बार सर्टिफिकेट जांच के बाद ही नियुक्ति पत्र देने का आदेश है। दोस्तों देख सकते हैं कि आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद ही आपको Joining Lettr मिलेगी ताकि फर्जी शिक्षक की बहाली न हो। पहले जैसे हुआ है कि फर्जी शिक्षकों की बहाली हो गई है, बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ है तो हटाया गया है, ऐसा इस बार नहीं होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद सही अभ्यर्थी की ही बहाली होगी। यही नहीं, टीचर ट्रेनिंग और tet में किसी तरह का फर्जीवाड़ा तो नहीं किया गया है। इसे लेकर चयनित अभ्यर्थियों के tet के अंक पत्र और मूल प्रमाण पत्र ले लिए गए हैं। वहीं पे टीचर ट्रेनिंग के भी लिए गए हैं। आप सभी अभ्यर्थी दिए हैं जिनका स्नातक स्तर पर भी जिनका बहाली होगा, काउंसलिंग होगा, उनसे भी सिर्फ और टीचर ट्रेनिंग और tet जिनका Bihar tet है, tet है उनका सिर्फ अंक पत्र और सीटेट जो बच्चे पास है उनका मतलब सर्टिफिकेट और मार्कशीट स्टेटमेंट वाली जो मार्कशीट है वो ले लिया जाएगा। और आप सभी अभ्यर्थी देख सकते हैं कि मैट्रिक इंटर के मूल पत्र देखकर लौटा दिया गया है, आपका जो जीरोक्स जो है लिया गया है और फोटोकॉपी जमा कर लिया गया है। अब ये सभी प्रमाण पत्र विभाग की ओर से जारी पोर्टल पर एजेंसी के माध्यम से अपलोड जो है किए जा रहे हैं। और देख सकते हैं डीईओ अब्दुल सलाम अंसारी और डीपीओ स्थापना ने बताया कि चयनित सूची की जांच के बाद ही सर्टिफिकेट अपलोड किया जा रहा है। आप सभी अभ्यर्थी देख सकते हैं सभी सर्टिफिकेट विभाग की ओर से संबंधित बोर्ड को जो है भेजा जाएगा। आप सभी अभ्यर्थी देख सकते हैं ताकि उसका भी वेरिफिकेशन बोर्ड एक बार फिर से करके आश्वस्त हो ले। वहीं पे देख सकते हैं कि देर शाम तक ले डेढ़ सौ नियोजन इकाइयों की सर्टिफिकेट जो है अपलोड किया गया है। किसी तरह की गड़बड़ी हुआ तो चयन होगा आपका रद्द। जी हाँ दोस्तों, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कहीं भी प्रॉब्लम होगी तो आपका चयन जो है रद्द कर दिया जाएगा। देख सकते हैं डीईओ ने कहा कि पिछले बहाली में tet सर्टिफिकेट में कई तरह की फर्जीवाड़ा पकड़ा गया था, ऐसे में इस बार इसमें बदलाव किया गया है। अगर किसी भी अभ्यर्थी के tet या अन सर्टिफिकेट में किसी भी तरह की गड़बड़ी मिली तो चयन जो है रद्द कर दिया जाएगा। तो आप सभी तमाम अभ्यर्थी देख सकते हैं कि आपकी काउंसलिंग होने के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का काम जो है चल रहा है और अपलोड भी हो रहा है। अपलोड होने के बाद आपकी जो सर्टिफिकेट है मैट्रिक, इंटर, ट्रेनिंग और tet की, ये सभी डॉक्यूमेंट जो है बोर्ड को भेजा जा रहा है। बोर्ड भी वेरिफिकेशन करेगी और उसके बाद लिखित प्रमाण देगी कि ये अभ्यर्थी जो है सही है, इनका डॉक्यूमेंट सही है, तभी जाकर चयनित अभ्यर्थी का जो है, सही अभ्यर्थी का जो है Joining Lettr मिलेगा। दूसरी बड़ी बात है कि आप सभी अभ्यर्थियों के द्वारा ये भी प्रश्न किया जा रहा है कि सर अभी प्रखंड स्तर का या कुछ नगर पंचायत का या जो पंचायत का कैंसिल हो गया है या कुछ ऐसे पंचायत है जिनका नियोजन नहीं हो पाया है, तो क्या उनका मतलब काउंसलिंग होने के बाद ही Joining Lettr मिलेगा। तो जी हाँ दोस्तों, मैं आप लोगों को बता दूं कि सारे नियोजन इकाइयों की काउंसलिंग होने के बाद, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद ही सभी लोगों का एक बार में Joining Lettr जारी कर दिया जाएगा और आप सभी अभ्यर्थियों को Joining Lettr वितरित कर दी जाएगी। तो आप सभी तमाम अभ्यर्थी जिनका काउंसलिंग हो गया है, आप लोग वेट करें, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद जो है आपकी Joining Lettr मिल जाएगी और उसके बाद आपकी ज्वाइनिंग भी जो है हो जाएगी। तो आप सभी तमाम अभ्यर्थी जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, उन सभी अभ्यर्थियों के लिए एक बड़ी अपडेट है कि सारी काउंसलिंग संपन्न होने के बाद, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आपकी Joining Lettr जो है इशू किया जाएगा और जितने भी फर्जी अभ्यर्थी पकड़े जाएंगे उन पर एफआईआर, साथ में उनका जो है एफआईआर दर्ज किया जाएगा और उनकी चयन जो है रद्द कर दिया जाएगा। तो आप सभी अभ्यर्थी को वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके बताइए। आपके मन में कोई प्रश्न तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ में दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों में से शेयर कर दें। पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।